मुम्रा ट्राफिक विभाग में एक पुलिस उपनिरिख्षक कारियर रत है जिनका नाम है सुनील मुहिते सब इंस्पेक्टर सुनील मुहिते सुनील मुहिते जादातर कल्यान फाटा परिसर में अक्सर ड्यूटी करते नजर आते हैं हमने और कई लोगों ने सुनील मुहिते जो की ट्राफिक वभाग के पुलिस उपनिरिख्षक है इनके बारे में इतनी शिकायते सुनी कि लोगों से अभधर विवार करना मारपीट करना इसी तरह का एक मामला सामने आया है गत 15 फरवरी को मोटरसाइकल पर बगेर हेलमेट के जाते हुए मोटरसाइकल सवार फिरोज हहमत को उन्होंने रोका और कहा कि हेलमेट नहीं है तुमको चालान भरना पड़ेगा या तो मुझे फिर उसके एवज में पैसे देने पड़ेगे 1000 रुपए दो या तो 500 रुपए दो फिरोज हमत के दोस्त मुझीबुर रहमान उनके साथ बैठे वे थे उन्होंने साफ मना कर दिया कहा कि साफ जो कानूनन चालान बनता है वो चालान आप लीजिए वो काड़ी है वो फाइन हम भरेंगे और आपको उसका फाइन का पैसा हम देंगे उन्होंने लाइसंस जमा कराया और चालान की रसीद ली और कहा कि हम पैसा लेकर के आते हैं भरेंगे और अपना लाइसंस लेकर के जाएंगे उसके बाद वो गए पैसा लेकर के आए और जब कल्यान फटास्तित ट्राफिक विवाकी छोटी सी चोकी में वो गए तो सुनिल मोहिते ने मुझीबर रह्मान जो फिरोज एमत के मित्र थे उनके साथ में किस तरह का बरताओ किया कैसी बाते की और ये तमाम वाकिया क्या था किस तरह का ये पूरा मामला हुआ वा आप खुद सुनिये मुझीबर रह्मान की जुबाद मुझी भाई हिंदुस्तानी रिपोटर में आप क्या बताएंगे इस पूरे मामले को ले करके लोगों से क्या अपिल करेंगे और क्या पूरी जानकारी है इसकी मैं लोगों को यह बताना चाहता हूं कि मैं अपने दोस्त फिरोज के साथ बाइक पर बैटके मुम्रह आ रहा था मेरा दोस्त जैसे पुलिस सिंगनल करास किया उन्होंने हाथ दिया बाइक रोका कहा पर कहा पर कल्यान फाटा सरकल पर अच्छा यह कौन से दिन और कौन सी ता पर अच्छा इसलिए अधिया हमने गाड़ी रुका उन। उन्होंने पैसे का डिमांड किया हाए तो मैं पीछे भाटा वीटा हुआ सार किस बात के तो बोले हम यहलमित का फाइन जो होता बो ले लो वले अच्छा चल पांसो दे मोला पैसा तो मैं नहीं नहीं दूंगा ज एक घंटे बाद, मैं रीटन पहंचा उनको पाउती देने गया तो उनने ने बोले तु जास्तीस्यानपती करता है क्या वहला सर्मा कुछ भी नहीं नहीं पाउती का देखे आपको लेंस ले रहा हूं इतने में उन्होंने मुझे धक्का दिया, मुझे तक्कर मारा, पीछे एक टेंपू खड़ी हुई थी, तक्कर मारा, उसके बाद मेरा हाथ पकड़ के मुझे अपने केविन मे लेके और वहां घुसों से मारना चालू कर दिया, मेरे सर पे मारे, पीट पे मारे, गला दबाए, लाच से भी मारे, और उसके बाद बोले जमीन पे बैट, मैं बोलता ना तो जमीन पे बैट, चपल उदार के जमीन पे बैट, मैं बोला सर ऐसा क्यों कर रहे है मेरे साथ, मेरा गला सुखा जा रहा है, मैं एकदम, मैं घबरा गया, एकदम मेरा बिले प्रेसर हाई हो गया, फिर वह बहार निकल गए मुझे मारके पाथ दस मेर के बाद बोल्ते आ कर उज्ढाле जाना तो मैं डांजrire हाँ पूलिस स्टेशन पहुच्छा कॉं द्याए भर क्या हो ये उस की लिगे और て चॉटा早 इंखे लिगने से इंक्यार घठा तो भी आप फिर उद немного में सुनिल मोहतिय सर उनकी केवीम ने मुझे गाली दिया बोले महात भर पे जाएगा तो इधर कैसे यह रहे तीन सो तिरिपन मैं तर उपर केश डालता हूं तुने मेरे से भाइस के माले सर आप अपना केश दायर के मैंने आप से सर के सेवा कुछ भी बात नहीं किया है तो ब बोलते हैं नहीं तुजासती हुसियारि करता है लास में उन्होंने का नहीं लिा आज दूपार में अछी देनी को गया आज भी भी मुझसे नहीं लिए मैं लिए लिया गया बाद में मैंने वकी skills के तुरू application लिखा application लाके commissioner के कौन से कमिश्नर के आफिस में मैंने दिया वहां से दूसरी कौपी लाके मैंने डाई घर पुलिस चोकी में एक अप्लिकेशन दिया उनको अभी कल मैं बाकी आगे कारवाई थाना मैं ACP, DCP को देने वाला हूं, वो देके फिर मैं आवाटियों के एक साप को भी एक लेटर दूँगा, वही के NC जो भी मैंने लिखाया है, फिर उसके बाद जो भी होगा मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आवाज सुनी जाएगी, मेरे साथ इंसाफ होगा. मुमरा ट्राफिक विभाग में कल्यान फाटा सरकल पर यातायात यानि ट्राफिक की जिम्मेदारी संभालते वक, किस तरह से पुलिस सब इंस्पेक्टर सुनील मोहिते मारपीट करते हैं, लोगों से पैसे इटने के लिए, किस तरह से उन्हें जो है डराते धमकाते हैं और हा पानी, हाला कि इस मामले में अब मुझीबुर रह्मान ने शिकायते कर दिये ठाने पुलिस आयुक से, ट्राफिक विभाग से, शेल डाइगर पुलिस टेशन से, लभी मुंबई पुलिस आयुक से, लेकिन क्या सीधे सीधे खुल करके बीचोराये पर रिश्वत की मांग कर करने के चलते, प्रिवेंशन करप्शन ओफ एक्ट की धारा के तहट सुनील मोहिते के खिलाफ क्या मामला दर्ज होगा या नहीं होगा, ये तो पुलिस विभाग और ट्राफिक विभाग उन पर क्या कारवाई करता है, उसी से पता चलेगा, और ऐसी जानकारी अब तक तो नहीं हो पाईए, जैसी ही सुनील मोहिते के खिलाफ मुझीबुर रह्मान की की गई लिखी शिकायत पर जब भी जो भी कारवाई होगी, उस खबर के साथ जल्दी हम हाजिर होंगे आपके सामने.